शेख मेरे सवाल यह है कि एक उलमा बोल रहे थे मुलाना बोल रहे थे कि पस्चीम की तरफ और अपना फेस के फेस के फ्रेंट के साइड और राइट साइड में आप थूक नहीं सकते तो यह कहां तक सही है सवाल इनका जितना मैं सुना हूँ यह है कि डाइट साइड में थूक नहीं सकते हैं जे देखे वो जो हदीस पच्छिम की तरफ जे देखे वो जो हदीस है जिसमें इस बात का जिक्र है वो नमाज के सिलसले में है आप नमाज में हो अगर आपको ऐसी जरूरत पढ़ जाए त आप सामने किबला की तरफ नहीं थूकें क्योंकि किबला की तरफ आप रुक करके नमाज पढ़ रहे हैं आप अल्लह ताला की तरफ रुक करके नमाज पढ़ रहे हैं जो आप जो है सामने नहीं थूकें और जाहिर है सामने थूकना वैसे भी मायूब है आपके सामने इमाम होता है तो कोई आदमी होता है आप जो है दाएं नहीं ठोकेंगे आप बाएं तरफ ठोकेंगे अग्या कोई आप रुमाल वगरा रखे रहें उसमें आप ठोक करके अपने जेब में रख लें तो यह नमाज के तीशू अगर अगर आप रखें उसमें थूक करके आप रख लें अच्छा शेक इसमें अमूमी नहीं है अजाज़त यानी कि तरफ रोख करके थूकना अमूम में क्या खुखना बाद आप बाद उलमा ने इसको कराहत इस बारे में कराहत का हुक्म लगाया है लेकिन हराम कहन ये दुरूस नहीं है खुरमत की और वो रिवायत शेक जिसमें अल्ला के नभी ने एक शख्ते वे देखा तो कहा कि इसको अपना इमाम ना बनाना उसको भी मस्जिद पर महमूल किया जाता है जिन रिवायतों में मस्जिद का खिराया है इन आम रिवायतों को उसी पर महमूल किया जाता है